जय हिंद दोस्तों, आज से हम कुछ करंट अफेयर को भी रेगुलर आप आप लोगों के लिए वीडियो बना के देंगे ताकि आप कंटिन्यू करंट अफेयर भी टच में रहिए। करंट अफेयर एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है जहां से बहुत सारे सवाल, बहुत सारे चीज़ें कुछ ऐसे नंबर्स के आ जाते हैं जो कि हम छोड़ देते हैं, ठीक है। तो डेली करेंगे, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल में नहीं होगा तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, ठीक है। इसकी पीडीएफ हम टेलीग्राम में डालेंगे और टेलीग्राम टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। पहला देखेंगे, उड़ीसा सरकार ने गोबंधु संविदिका बीमा योजना किसके लिए लागू की, है ना, इस बात को याद रखना। उड़ीसा सरकार ने तो ये बीमा योजना लागू की गई है पत्रकारों के लिए। किसके लिए लागू की गई है? पत्रकारों के लिए लागू की गई है, ठीक है। इस बीमा में आपको स्वास्थ्य कवर दिया जा रहा है, मतलब आपके हेल्थ के लिए दो लाख रुपए का कवर दिया जा रहा है, मतलब कवर करेगा दो लाख रुपए। और मान लो कोविड ड्यूटी के दौरान अगर आपकी मृत्यु हो जाती है, है ना, पत्रकार की, तो पंद्रह लाख रुपए तक का आपको कवर दिया जाएगा, ठीक है। उड़ीसा सरकार ने इसे चालू किया है। तो उड़ीसा सरकार के बारे में कुछ बातें आप जान के चलेंगे। इनके मुख्यमंत्री का नाम, मुख्यमंत्री का नाम है नवीन पटनायक। बिल्कुल इस चीज़ को याद रखना, मुख्यमंत्री का नाम है नवीन पटनायक। और राज्यपाल जो अभी है, राज्यपाल है आपका गणेशी लाल। कौन है? गणेशी लाल। तो याद रखिए ये सब चीज़ें डेटा बना के रखिए, क्योंकि आने वाले समय में करंट अफेयर इंपॉर्टेंट है और आपको ये पता होना चाहिए क्या क्या है, क्या है, क्या नहीं है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अभी के एग्जाम के दृष्टिकोण से देखते हुए कि, है ना, राष्ट्र के पहले ड्राइव इन वैक्सीनेशन सेंटर का अनावरण कहाँ किया गया? ठीक है, कहाँ किया गया? तो याद रखना इसकी शुरुआत की गई है मुंबई। मुंबई बहुत ही अच्छे तरीके से इसकी शुरुआत की गई है। राष्ट्र के पहले ड्राइव एंड वैक्सीनेशन सेंटर का उद्घाटन मुंबई में किया गया, ठीक है। बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है ये, इसको आप बिल्कुल ध्यान में रखिए, ठीक है, क्योंकि विकलांगों के टीकाकरण में बहुत ही कठिनाई हो रही थी, उसको देखते हुए ये चीज़ चालू किया गया है ना, ठीक है। और साथ साथ मैं आप लोगों को एक चीज़ समझा दूं कि ड्राइव इन वैक्सीनेशन का मतलब ये है कि पार्किंग लॉट में जहाँ पे इन्होंने एक जगह तय किया है मुंबई में, वहाँ पे आप आएंगे और वैक्सीनेशन करा के चले जाएंगे, ड्राइव करके आएंगे और वैक्सीनेशन करा के चले जाएंगे, जिससे विकलांगों को और जो बहुत ही मतलब कमज़ोर पेशेंट है उनको, मतलब जो कमज़ोर लोग हैं जो चल नहीं सकते, उनको बहुत दिक्कत है, उनको वैक्सीनेशन में कोई समस्या नहीं आई, ठीक है। देखिए मुंबई की बात हो गई है तो मुंबई के सीएम का नाम तो आपको पता होना चाहिए, उद्धव ठाकरे।
कॉपी में नोट डाउन ज़रूर करेंगे। राज्यपाल, राज्यपाल बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि राज्यपाल ही सीएम को शपथ दिलाता है। भगत सिंह कोश्यारी, लिख लेना कॉपी में भाई, है ना। और सबको पता है राजधानी क्या है, है ना, मुंबई। तो ये चीज़ें भी पता होनी चाहिए। ड्राइव इन वैक्सीन सेंटर का मतलब आप वहाँ पे ड्राइव करके जाएंगे और वैक्सीनेशन करा लेंगे। तो इस टाइप की चीज़ें भी मुंबई में चालू हो रही है, जो कि आपको भी पता होना चाहिए। चलेंगे अगला, ये भी देखेंगे क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्या है इंटरनेशनल नो डाइट डे कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल नो डाइट डे कब मनाया जाता है? कहने का मतलब आपके शरीर में वजन बढ़ रहा हो, आपके शरीर में चर्बी बढ़ रही हो, जिसकी चिंता के लिए, है ना, एक डाइटिंग व्यवस्था की शुरुआत की गई है, उसी पे इंटरनेशनल नो डाइट डे 6 मई को मनाया जाता है, है ना। जाहिर सी बात है कि आपका शरीर अगर बहुत ज़्यादा वजनी हो जाएगा, भारी हो जाएंगे, तो बहुत सारी बीमारी आपको घेर सकती है। इसके लिए हर 6 मई को इंटरनेशनल नो डाइट डे मनाया जाता है। तो ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में रखिए आप लोग, है ना। अगला आप देखेंगे, चलिए ये बढ़िया क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन अभी के लिए तो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है क्योंकि एग्जाम में ये पूछ सकता है। ये क्वेश्चन क्या है? यूनेस्को ने विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2021 सम्मान किसे दिया गया है? ये किसे दिया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ध्यान रखिए ना याला। चलिए, यूनेस्को के द्वारा विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2021 किसे दिया गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ये दिया गया है मारिया रेसा को। किसे दिया गया है? मारिया रेसा को, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि स्वतंत्रता आजकल मतलब समझ रहे हो ना कि न्यूज़, मतलब भारत में तो न्यूज़ बहुत ख़तरे में है, वही दिखाया जाता है जो आपको दिखाना चाहिए, बाकी कई देशों में ये चीज़ें नहीं हैं। इसको बिल्कुल याद रखिए, मारिया रेसा नाम याद रखिए, जिसको दिया गया है यूनेस्को के द्वारा, है ना, प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2021, ठीक है, सम्मान से सम्मानित किया जाएगा, ठीक है। इस बात को ज़रूर याद रखिए, नाम याद रखना, इसका अंदर डिटेल जाने की आपको ज़रूरत नहीं है। अगला देखेंगे, चलिए अगला बताएंगे। ये ये तो सबको पता है, ये सबको पता है, पश्चिम बंगाल के नए मुख्यमंत्री का क्या नाम है? जाहिर सी बात है, आप अभी बंगाल चुनाव आपने देखा होगा, और किसने जीता है, यहाँ पे गलत लिखा गया है, ममता बनर्जी है वो, क्या ममता बनर्जी तीसरी बार, बिल्कुल इसको भी याद रखना, तीसरी बार उन्होंने पश्चिम बंगाल का चुनाव जीता, इस बात को अच्छे से याद रखना, ठीक है। जाहिर सी बात है मुख्यमंत्री कौन है आपका? ममता बनर्जी है, तो राज्यपाल के बारे में सवाल पूछ सकता है, तो वो है जगदीप, जगदीप धनखड़। और पश्चिम बंगाल की राजधानी कलकत्ता है, ये बताने की आपको ज़रूरत नहीं है मुझे, ठीक है, इस चीज़ को याद रखेंगे, है ना। चलेंगे अगला क्वेश्चन पे। चलिए ये लग गया, विश्व स्कूनर चैंपियनशिप 2021 कौन बने, किसने जीता, ठीक है। तो याद रखना मार्क सेल्बी, मार्क सेल्बी ने जीता है विश्व स्कूनर चैंपियनशिप 2021। बहुत बढ़िया सवाल है ये, है ना। ये इंग्लैंड के खिलाड़ी है, है ना, इन्होंने जीता है, तो इसको याद रखिए, खेल से भी क्वेश्चन बना के दे देता है। आगे देखेंगे, चलिए देखेंगे international day of the midwife कब मनाया जाता है। देखिए पूरे करंट अफेयर इंपॉर्टेंट है ना। ये होता क्या है कि यह दिन मिडवाइफ के नाम को समर्पित है, माता एवं उनके नवजात शिशु को प्रदान की जाने वाली आवश्यक देखभाल को ही मिडवाइफ कहते हैं, आवश्यक देखभाल को। तो 5 मई को ये मनाया जाता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है चीज़ें, है ना। देखो ये सब जो दिन डेज देता है एग्जाम में पूछ भी सकता है आप लोगों को, और ये अभी अभी का हाल ही का डेटा है, तो आपको याद रखना है, ठीक है। अगला देखेंगे आप, चलिए चलिए विश्व हाथ स्वच्छता दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड हैंड, है ना, हाइजीन डे कब मनाया जाता है? तो देखिए 5 मई, आप सबको पता है कोरोना वायरस बढ़ने के बाद हाथ, हाथ मिलाना बंद हो गया, क्योंकि उसे संक्रमण फैल सकता है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है अभी के हिसाब से, तो याद रखिए इसको आप याद करके चलिए। और याद रखिए डब्ल्यू एच ओ है ना के जो डायरेक्टर का नाम याद रखिए, डायरेक्टर का नाम क्या है? टेड्रोस, है ना, आधानोमो, नोम, है ना, आधानोम, है ना। और इसका जो मुख्यालय है, मुख्यालय है जनेवा। जनेवा कहाँ है? स्विट्जरलैंड में है। कहाँ पे है? स्विट्जरलैंड में है। तो इसको भी याद रखिए, ठीक है। आगे देखेंगे, चलिए अस्थमा, अगर ये बीमारी आपको हो जाती है अभी के टाइम तो आपका बचना मुश्किल है, ठीक है। अगर ये बीमारी हो जाती है तो विश्व अस्थमा दिवस कब मनाया जाएगा? 4 मई को। तो याद रखिए मई में बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती है, आपको याद रखना है डेट को, ठीक है। अगला देखिए डेज बहुत सारे आ रहे हैं, आप दिमाग में बैठा के चले ना।
कोयला खनिक दिवस क्या है? कोयला खनिक दिवस कब मनाया जाता है? ये भी चार मई को। समझ रहे हैं ना, कोयला का खनन करना है ना, याद रख, खनन करना मतलब खोदना, कोयला निकालना, वो भी चार मई को। तो डेज याद रखिए, ठीक है। अगला चलिए, मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष का नाम। मानवाधिकार क्या होता है पता है ना, मानव का अधिकार। तो नए जो इसके अभी अध्यक्ष बने हैं प्रफुल्ल चंद्र पंत को बनाया गया है। इससे पहले एच एल दत्तू जी थे, ठीक है। इसको भी याद रखिए, जो नियुक्तियां होती है उसको भी दिमाग में बैठा के चलेंगे। और अगला चलेंगे, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है ना, कोटक महिंद्रा लाइफ इंश्योरेंस के नए एमडी का क्या नाम है? एमडी, तो नए एमडी का नाम है महेश बाला सुब्रमण्यम। तो इसको जरूर याद करके चलिए। देखिए अभी आपकी तैयारी करंट अफेयर में भी होनी चाहिए, एग्जाम में ये आ सकता है। इसकी पीडीएफ हम टेलीग्राम में डालेंगे, तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करें जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। नहीं समझ आने पे इस नंबर पे व्हाट्सअप करके लिंक ले लीजिए आप, ठीक है। हो सकेगा तो डेली आपके लिए वीडियो हम अपडेट करेंगे। ओके, धन्यवाद, थैंक यू.